एक बार फिर से आदन्य मान्य पंच कमेटी महोद्या बैठियो मेरे सभी अतित्थी गण महोद्या मेरे बुजणगण मेरे नौजबान भाई मेरी माता वेनाई सभी कैसी चर्नोमी कुमारी लक्षमी सिंसिनवार की तरफ से एक बार फिर से हाथ जोड़कर के सत-सत कोट नमामी नमस्कार राम राम साथ भाबा साब आपकर जिकडी बजन प्रत्योगिता में प्रथम भार गाने का मौका मिल रहा है आप सबके प्रथम भार दर्शन कंडे का अफसर प्राफ्त हो रहा है क्योंकि भाबा साब कहते हैं कि दरशिभना सबकुछ उस इस्वर के हाथ हुआ करता है रामायर के अंदर भी बाबा साब हनुमान जी से स्वेम बिभी सार जी कह रहें कि अब मोई भा भा भारोश हनुमंता और बिन हरी कृपा मिले नई संता बाबा साब समय के अनुसार काम करने के लिए कमेटी का आदेज इस प्रिकार से हुआ है दस मिनट जिकड़ी के लिए सीधा ध्यान जिकड़ी के तरफ केंडरित करें जहां में अपना प्रसंग छोड़ कर गई थी आज जैसे ही वह सब माचों पांडव रानी द्रोप्ती को दाप पर लगा देतें दाप पर लगा करके हार गए दुर्यो धन ने दूसासन को आदेश दे दिया आज दूसासन आनी द्रोप्ती को पकड़ करके उस राज दरबार में लाकर के खड़ा कर देता है और सुनियेगा आज राज दरबार में रानी द्रोप्ती के साथ होने क्या लगा भईया कैसे ओर ले खड़ी द्रोप्ती और करी सभा में और ले जिछाई गयों सनाटो हे और पड़े पींज डामे और सेर देख स्यारा निकों कड़ी गयों कांटो हे पड़े पींज डामे कां येरे चले बेनमक लगाने को योने अपनी जांग दिखाई है तो और द्रोप्ती की साड़ी और द्रोप्ती की साड़ी खेच दू साफसा नतियों हुकमा सुनाई है द्रोप्ती की साड़ी और द्रोप्ती की साड़ी खेच दू सेवान गर्की छोरी है ऐसो एजावन गर्की मुर्गी डाल बराबर कर दें कहीं यह बात है तुम्हों जान रहे है यूपी क्यों ठोरी कल लेन आएं और एक सिंसन बारन क्यों आई है तुम्हारी अपनी गाबिया में जमीन आसमान को अंतर मिलेगो लेकन भाया वह किसी ने कहाना क्या एक बात को हो एक बात हमेशा कहती हूँ अगर आप उसे मनजूर करें को और होनी तो होकर और होनी तो होकर रहती है इसलिए सोच तो दूर करें होनी तो होकर लिए सोच तो दूर करें है आहां सजनू राणी द्रोप्ति को दापर लगा दिया राणी द्रोप्ति बाबा साब उस सभा के अंदर आज खड़ी हो गई लेकन सुनियागा जब उस सभा में खड़ी हुई जिकडी को आरो लंगडा ढोला और भया आज लंगडे ढोला में जब आब देने पांचों पांडवों की हालत को बताया जा रहा है और सुनियेगा भया कैशे ये क्या और ला होस यकदमा और भूले गयो यर धर्मा हो क्या और होस यकदम हास यकदम होस यकदम और भूली गयो यर धर्मा हो और होस यकदम का है रहा है बैठे बिवाश बाद है बाद जिननके है अनिल चाचा जी तुम कैसे पीछे को बैठे है कुरसी लेकर निया भया लेकर नो सुनियागा भया कहे क्या रहे है ये हो बैठे अरे जोस थायो जास थायो जोस थायो और भीमा के तन मेरे भारी दे जोस थायो क्या बैठी अब सुन्ना वाबा साब बात आ रही है ये हो गया जिकडिका लंगणाड होला और अब त्यकों अब आरों लंगणाड होला को धड़ा और वया पाडव होता राच चुनियागा कैसे क्या एए ओह मेरे भीरन रे है क्या एए ओह मेरे भाया रे आहां मेरे भीरन रे और धीरज धरम है साथी वो बिपदा के सुन धीरन रे और धीरज धरम है साथी बिपदा के क्या और होगो इस्वर की क्या होगो इस्वर की नी और होगो मा और होगो मा इस्वर की कतेरी में सचोन आये सुन धातारे और धीरज धरम है साथी विपदा के सुन धातारे और धीरन धरम है साथी विपदा के अहां सदनों अब आ रही है उडान और भाईया दी उडान सुनियेगा आदने मारे बड़े भाई भी गांकर के गए और देखो बैनु कहरवान साम मैं हर साल आओ यही नोट मिलो भाईया यहां मैं तो पूरों नक्सा दी घरोपत है ने को अब सुनियेगा भाईया दी उडान आ रही है और कमेटी से निवेदन कर यूँ गोर्ण से सुनियेगा उडान को उडान को मैं तीन साल सोले मात्रा में गाने का प्रियास कर रही हूं और भाईया जी से और की सुनियेगा क्या सोधी पीछी दोडत जा क्या और दोड के और जाएक बाकडे के पड़ी ना पांचाली की पर जोड के क्रोध कर बोली है रानी क्रोध कर बोली है रानी क्रोध कर और सुनियागा कराकार बंदु भी उडान में कुछ अलगदा लगाते मैं भी आपके सामने दो पंक्तियां पेस कर रही हूं बात केबल सेटिंग की आ रही है और वहियादी रानी द्रोप दिवी आज पितामा भी समित की तरफ करके दुर्यों धन अब सुनियेगा जैसा की कमेटी का अदेश एक गीत पेस कर रही हूं और वहियादी गीत भी क्या बाबा साम आप लोगने एक बात सुनी होगी बूडे बड़े इनकिया कावत वान दाने दाने पर लिखा है खाने बाले का नाओं जी ये कावत एक भाग को सबसे उपर लाकर रख देती है कई संसार में सबसे बड़ा जो भी है वो है भाग है लेकिन बाबा साथ एतना के जहाना पोंचा रवी वहां पोंच जाए कभी आज कभी भाग से वी उपर किसी को बता रहा है लेकिन पहले देखो अरमीर भाईया फिलमी दुनिया बालने की बड़ी प्यारी सितर्ज आ रहे बाबा साथ पहले तर्ज सुनों और बाग के बाद हुसन हाजर है मोहबत की साजबाने हुसन हाजर है मोहबत की साजबाने क्यों कोई पत्थर से कोई पत्थर से न मारे मेरे दीवाने लेकिन अब गीत क्या कह रहा है दाने दाने पर लिखाए खाने बाले काना और भाग से बड़ा किसको बताया भया कहा बत कर देती एहसास इस जमाने को को समय कर देता है महतार दाने दाने को समय कर देता है महतार अब सुनना पहली बात कर रही हूं जा भाग से बड़ा समय बदल गया बाग आप जानते हो लेकिन सुनेगा पहला राजा आरा भीया कैशे सखा बच बन के सुदामा बेन अदलाल हुए मित्रताई की इस जहां में मिसाल हुए भरी इस भाबना से भाब कैसे बदलते और चतुर चित चोर से ही हाँ चतुर चित चोर से ही हसुदामा चाल चलते चतुर चित चोर से ही आप लोगोंने नाम सुना होगा सुदामा जी का सुदामा जी जनम से गरिब नहीं थे भाग में राजा का पद था जनम से एक राजा थे लेकिन जब समय बदला न तो दाने दाने के लिए मोहताद कब हुए गुरू माता ने दिये क्या और बात अगर समझ में आ रही हो तो पीछिया के सबदर तुम मोली हूँ क्या गुरू माता ने दिये गुरू माता ने दिये और जोचाने खाने के सुदामा जी सुदामा और सुद्धामा हो गए मोहताज दाने अब बात को किस समय क्या नुझा है बात आ रही है दूसरे राजा की और दूसरा राजा कौन हुआ कहा कब क्या हो पिस्री ने ना देखा कल को भुरे दिन कैसे दिखा दिये और राजा नल को हाथ सब कुछ था जिनके रहे बहाथ मलते भुजी मठली भी जल में हाथ चली जती उचल के भुजी मठली भी जल में लेकन बात सुनना राजा नल एक ऐसे राजा थे जिनका छट्रपती समराड के रूप में सासन था लेकिन बाबा साब जुआ में हार गए बन की तरफ चले गए और बन में जाकर के एक मरी हुई मचली को देखा तो उसको भूज लिया लेकिन समय कितना बड़ा बलवान होता है वो मचली भी क्या कर रही है भूजी मचली भी जल में हाँ चली जापती उठल के वो मचली भी जल में जाती जी जलाने को और राजानल हो गए महतार दाने दाने को